हमार अफिर कहना है कि इनको गिरफ्तार करके गोली से उड़ा जाए एक मैसीज जाए नमस्का इन खबर में आपका स्वागत है करनाटक में पहले हिजाब्वी बाद और इसके बाद हर्सा की हुई हत्या ने पूरे सूबे को हिला करके रख दिया है कर्फ्यू और धारा 146 बढ़ानी पड़ी है रविवार से लेकर अभी तक 14 से अधिक हिंसा और आगजानी की घटनाय हो चुकी है इस मामले में 6 गिरफ्तार किये जा चुके है इसके बावजूद विबाद थमने का नाम नहीं ले रहा है सबसे बड़ा जो इसमें पंटुवर्सी है वो ये कि क्या हरसा की हत्या हिजाब विबाद से जुड़ी है बीजेपी के संग्ठन मंत्री है बेर संतोस उनका कहना है कि हरसा चुकी हिजाब के अगेंस था इसलिए इसके हत्या के तार उससे जुड़े हो सकते हैं वहीं से शिव मोगा से हीज़ेत बिधायत मंत्री है इस्वराप्य उनका कहना है मुस्लिम गुम्डव ने हत्या की है और आब राजत क्या कुछ छुपाया जा रहा है अभी तक 6 ग्रहतारी हो चुकी है 12 से पूश्ता चल दा ही है लेकिन जो ग्री मंत्री है अरगा ज्यानेंद वो का रहे हैं कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है होता क्या है कि आग में पानी डालने के लिए कई बार सरकारे ऐसा बयान देती है उसमें जो ग्रिफतार हुए है उसमें से अधिकांस वही सीव मोगा के ही है और हरसा भी सीव मोगा का ही था फिर क्या छिपाया जा रहा है क्या हो रहा है ये तो बार में पता चलेगा बहराल इ उसी में से गाजियाबाद का बिधान सभाचेतर है लोनी जहां से बिधायक है नंद की सुर्थ बूजा है हर्सा की हत्या और हत्यारों के खिलाफ करवाई को लेकर के सबसे पहले तो उन्होंने कंडल बात निकाला कर दिध हरा और उसके बाद उन्होंने क्या कहा क्यों वसी पे बरस पड़े गयों का दिया की इ accounted enrollee में घूचे नहीं देंगे इस तो भी बड़ी बात जाका प्तिधा जड़ाष इल्यायक .... लेकिन एक सांसा धो करके इस तरह की वाहियात बात करता है लौनी में आने की बात की थी उखात तो नहीं थी आने की इस बार दिल्ली में भी हम गुस्रें जाएंगे अशिर नीज लोगों को अब देश के अंदर यह अहलात नहीं है पहले ही कहता था कि समाज़ती पार्टी आतंगी पार्टी का ही एक संठन है इसलिए किसी का मुह नहीं खुला है इतनी बड़ी घटना दरतनाख हुई है पूरे देश के अंदर लोग ठुखी है और यह केवल भोट पाने के लिए सब इस तरह की हरकत कर रहे है देश का हिंदु मुसल्मान सी किसाई पूरी ताकत के साथ इस घटने का विरोध कर रहा है आपने देखा होगा इसलिए इसको तत्काल हमारा फिर कहना है कि इनको गिरफतार करके गोली से उड़ा जाए एक मैसीच जाए इससे की भविश में इस तरह की घटना ना हो पूरी तरह से लौनी के जो लोगों ने इस तरह से आज उन अपनी सर्धानी ने दिये इससे पता चलता है कि लौनी वास्ता में राश्वात के लिए हमेसा आगे रहे है जैसा कि आपने सुना वो ये कह रहे हैं कि सिर्फ गिरफतार करने से बात नहीं बनेगी इनको गिरफतार करके गोली से उड़ाईए अदरवाइस सबक नहीं सिखेंगे सवाल इस बात को ले करके हो रहे हैं कि हिजाब भी बात जो हो रहा था वो तो अधालत में था इसके बावजूद एक पक्ष उसको मानने को तयार नहीं था बार-बार मुस्लिम रड़कियां जो है हिजाब लगा करके स्कूल कॉलेज पहुच रही थी यनि जान बूज करके उसको तूल दिया जा रहा था और हर सा हिजाब का उनिफार्म का समर्थम कर रहा था लिहाजा दोनों घटा हैं जूड रही है इस पे लोग बटे हुए है सीव कुमार है जो कांगरश के नेता हैं वो जो भी इसको लेकर के BJP के नेताओं के बयान आ रहे हैं उसको लेकर के नराजगी जता रहे है इसवार पार को लेकर के तो उन्होंने अब्जेक्शनवाल वर्ड तक निकाल दिये होज ही नहीं कि वो क्या बोल रहे है लोसकता है इसलिए वहाँ पे नेताओं में बयान बाजी चल दही है निताव में बयान बाजी चलती रहती है वो बड़ी बात नहीं बड़ी बात ही है कि हर्षा को नयक कैसे मिलेगा उसको कुसूर क्या था घर के बाहर ही उसको चाकूर से बोद दिया गया इतनी नियुसंस तरीके से हत्या की गई और जो गिरफतारी हुई है अभी त तमाम नेता हैं जिनका मानना है कि हिजाब इबाद और ये जुड़ा हुआ है चलिए देखते हैं आगे क्या होता है सांती बयोस्था बनी रहने चाहिए और उसके लिए जिला प्रसासन महा पे कदम उठा रहा है लेकिन जीस तरीके से पिछले दो दिन में घटनाय हुई है आगजनी की हिता की तोड़ फोड़ की उससे लग रहा है कि जिला प्रसासन को इस लिटी को समालने में मसकत तदी करनी पड़ेगी तो आप रहे ने बेखबर देखते रहिए इन खबर